तो सबसे पहले अगर बात करें तो SIP जो मोस्ट कॉमन SIP है वो होती है आपकी रेगुलर SIP. इसमें जो इसका अमाउंट है यानी कि कितने रुपए आपके इन्वेस्ट होंगे वो फिक्स होता है। फिर जो इसका फ्रीक्वेंसी यानी कि कितने समय बाद पैसा आपके खाते से कटेगा तो वो फ्रीक्वेंसी इसकी फिक्स्ड होती है, यानी कि इंटरवल भी इसका फिक्स होता है। फिर इसका जो टेन्योर यानी कि वो कब तक SIP आपकी चलेगी उसका जो समय है तो वो टेन्योर भी फिक्स होता है। तो इस तरह की SIP को हम बोलते हैं रेगुलर SIP. ये मोस्ट कॉमन SIP होती है जो जनरली लोग लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर बात करें तो अगर SIP है मान लीजिए कोई एक हज़ार रुपये की एट मंथली, यानी कि वो मंथली पैसा आपके खाते से कटेगा फॉर वन ईयर, यानी कि बारह महीने तक ये पैसा एक एक हज़ार रुपये के हिसाब से हर महीने आपके खाते से कटेगा। तो इस तरह से इसको बोलेंगे हम रेगुलर SIP. तो इस केस में क्या होगा, आपके खाते से एक हज़ार रुपये कटा पहले महीने, फिर एक हज़ार रुपये कटा अगले महीने, फिर एक हज़ार रुपये कटा अगले महीने, इस तरह से जो ये SIP है पूरी फिक्स पीरियड तक चल जाएगी। फिर अगली टाइप की बात करें SIP की तो वो होती है आपकी परपेचुअल SIP. इस SIP में जो अमाउंट है वो आपका फिक्स होता है, जो उसकी फ्रीक्वेंसी यानी कि जो उसका पीरियड होता है कटने का वो इसमें मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयरली हो सकता है। वो भी एक तरह से जो आपका पीरियड है वो फिक्स होती है, जो इसकी फ्रीक्वेंसी है कभी ये पैसा आपके खाते से कटेगा। फिर बात करें इसकी जो टेन्योर है, इसमें कोई भी टेन्योर फिक्स नहीं होता है, यानी कि जो टेन्योर है वो आप इसमें डिसाइड नहीं करते हैं। इसमें टेन्योर आपका अनलिमिटेड होता है, जब तक आप इसको बंद ना कराएँ तो ये SIP चालू रहती है। तो मेन रीज़न इसका है कि ये अनलिमिटेड टाइम के लिए होती है, इसीलिए इसको परपेचुअल SIP बोलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अगर बात करें एक हज़ार रुपये की SIP अगर आप मंथली चलाते हैं फॉर the monthly interval और अनलिमिटेड टाइम के लिए, तो इस तरह की जो SIP है उसको हम बोलेंगे परपेचुअल SIP. तो इस केस में क्या होगा, जो आपका पैसा है वो हर महीने एक एक हज़ार रुपये के हिसाब से mutual fund में लगता जाएगा और आपके खाते से कटता जाएगा, लेकिन जो इसका टेन्योर है वो अनलिमिटेड होगा। फिर अगला जो टाइप है SIP का वो होता है स्टेप अप SIP. तो इसमें क्या होता है, जो अमाउंट है वो आपका आप एक पर्टिकुलर इंटरवल पर आप बढ़ा सकते हैं, यानी कि जो इसमें अमाउंट है वो फिक्स नहीं होता है, वो वेरी करता है टाइम टू टाइम। फिर इसका जो टेन्योर है यानी कि जो फ्रीक्वेंसी है इसकी वो आपकी फिक्स रहती है, आपकी वीकली, मंथली, हाफ ईयरली या ईयरली जैसा आप चाहें वो कर सकते हैं।
फिर जो इसका टेन्योर है वो भी आपका फिक्स जनरली होता है, चाहे तो ये आपका अनलिमिटेड भी हो सकता है, लाइक परपेचुअल SIP. तो इसको समझ लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे। एक हज़ार रुपये की मान लीजिए आपकी SIP है with top up of hundred rupees at every six month, यानी कि एक हज़ार रुपये की आप SIP करते हैं और आप ये कंडीशन लगा देते हैं SIP लेते हुए कि आपकी जो SIP है हर सातवें महीने यानी कि छठे महीने के बाद वो हंड्रेड रुपीज़ से वो बढ़ जाए, और जो ओवरऑल टाइम है वो टेन्योर है वो SIP का मान लीजिए टू ईयर्स है, या तो ये अनलिमिटेड टाइम के लिए भी हो सकती है। तो चलिए इसको समझते हैं। जैसे आपका पहले छः महीने जो इन्वेस्ट होगा वो अमाउंट एक एक हज़ार रुपये से होगा छः महीने के लिए, फिर इसके बाद वो हंड्रेड रुपीज़ से बढ़ जाएगा, यानी कि सात महीने से जो अमाउंट है वो आपका ग्यारह सौ ग्यारह सौ रुपये के हिसाब से इन्वेस्ट होता जाएगा। और फिर उसके तेरहवें महीने से जो अमाउंट है फिर से सौ रुपये बढ़ जाएगा, तो वो बारह बारह सौ रुपये इन्वेस्ट होता चला जाएगा। इस तरह से जो SIP है ये, उसमें जो अमाउंट है वो एक टाइम के बाद इंक्रीज़ होता चला जाता है, तो इसको हम बोलते हैं स्टेप अप SIP. फिर बात करते हैं अगले टाइप की। जो अगला टाइप है वो है आपका ट्रिगर SIP. इसमें जो अमाउंट है वो SIP का वो फिक्स होता है, कितने रुपए का आपको mutual fund खरीदने हैं या कितना पैसा इन्वेस्ट करना है वो यहाँ पर फिक्स होता है। लेकिन बात करें इसकी फ्रीक्वेंसी की तो वो डिपेंड करती है जो भी कंडीशन आप सेट करते हैं। अगर वो कंडीशन पूरी हो जाती है, फुलफिल हो जाती है, तो उस केस में ही ये SIP ट्रिगर होती है। इसीलिए इसको ट्रिगर SIP बोलते हैं, जो कि बेस्ड होती है आपके किसी भी टर्म्स कंडीशन पे, उसी के अकॉर्डिंग ये आपकी ट्रिगर होती है। जो इसका जो टेन्योर है वो आपका लिमिटेड भी हो सकता है, अनलिमिटेड भी हो सकता है। अगर बात करें ट्रिगर SIP की एग्जाम्पल की, तो जैसा मान लीजिए आप ये कंडीशन लगाते हैं SIP लेते हुए कि अगर निफ्टी टेन परसेंट, फाइव परसेंट या थ्री परसेंट के हिसाब से डाउन होता है डिपेंडिंग अपॉन your condition, तो आपकी जो एक हज़ार रुपये की SIP है वो पर्टिकुलर mutual fund में ट्रिगर हो जाए और उसका जो टेन्योर है वो फिक्स भी हो सकता है और अनलिमिटेड भी हो सकता है। अब चलिए इसको समझते हैं एक फर्दर ग्राफ की मदद से। तो मान लीजिए कि ये निफ्टी का ग्राफ है और यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट निफ्टी के लेवल दिए हैं, सोलह हज़ार, सत्रह हज़ार, अट्ठारह हज़ार और उन्नीस हज़ार। अब मान लीजिए ऐसा जो निफ्टी है वो एक एक हज़ार पॉइंट से गिरता चला जाता है, तो यहाँ पर इस तरह से आपकी जो भी कंडीशन मेट हो जाती है तो वहाँ पर SIP आपकी ट्रिगर हो जाती है और इस तरह से आपकी SIP ये कहलाती है आपकी ट्रिगर SIP. ये किसी एक पर्टिकुलर कंडीशन पे ही डिपेंड करती है। इसमें जो कंडीशन है वो आप डिफरेंट डिफरेंट ले सकते हैं। निफ्टी की जगह आप सेंसेक्स ले सकते हैं या कोई पर्टिकुलर जो आपकी नेट असेट वैल्यू है आपके फंड की, अगर उसमें भी कोई डाउनफॉल होता है ten percent, five percent, two percent depending upon your condition, तो उस केस में भी ये आप S I P trigger S I P ले सकते हैं। बस जो इसकी कंडीशन है वो फुलफिल होनी चाहिए, तभी ये SIP ट्रिगर होती है। तो अगली SIP की बात करें तो वो है आपकी मल्टी SIP. इसमें क्या होता है, जो अमाउंट है वो आपका फिक्स होता है, कितने रुपए आपको इन्वेस्ट करना है हर महीने या क्वार्टरली। फिर जो इसकी फ्रीक्वेंसी होती है वो भी फिक्स होती है, वो भी आपका मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयरली के हिसाब से हो सकती है। फिर जो इसका टेन्योर है वो भी देखा जाए तो फिक्स होता है या फिर अनलिमिटेड भी हो सकता है। देखा जाए तो एक तरह का ये जो आपकी रेगुलर SIP है उसी का एक नया वर्जन है, इसको हम बोलते हैं मल्टी SIP. इसमें क्या होता है, जो आपका पैसा है वो डिफरेंट डिफरेंट फंड में लग जाता है एक ही SIP के थ्रू। मान लीजिए आपने एक हज़ार एक हज़ार पाँच सौ की एक मंथली SIP करी और आप चाहते हैं कि जो पैसा है वो तीन भागों में बढ़ जाए और तीन फंड में अलग अलग लगे। जैसे कि पाँच सौ रुपये आपका लार्ज कैप फंड में लग जाए, पाँच सौ रुपये आपका मिड कैप फंड में लग जाए और स्मॉल कैप में लग जाए बचा हुआ फाइव हंड्रेड। तो यानी कि जो पाँच पंद्रह सौ रुपये हैं वो आपके तीन भागों में डिवाइड हो जाएंगे, यानी कि उससे तीन सब SIP बन जाएंगी छोटी छोटी। तो इस तरह की जो SIP होती है उसको बोलते हैं मल्टी SIP. एक ही SIP से आपकी multi SIP further divide हो जाती हैं और उस तरह से जो डाइवर्सिफिकेशन है उसका फ़ायदा आपको मिलता है। चलिए इसको सम-, समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। जैसे कि आपकी पंद्रह सौ रुपये की SIP है तो वो तीन भागों में डिवाइड हो जाएगी, यानी कि पाँच सौ रुपये इसमें से लार्ज कैप, पाँच सौ मिड कैप, पाँच सौ स्मॉल कैप में लगते जाएंगे हर महीने। अगले महीने भी इसी तरह से होगा, फिर उसके महीने अगले महीने भी इसी तरह से होता चला जाएगा। तो इस तरह की जो SIP है उनको हम मल्टी SIP बोलते हैं। मेनली ये की जाती है आपके डाइवर्सिफिकेशन को, आपके पोर्टफोलियो का एक बेसिक जो गुण है वो बनाने के लिए। तो इस तरह की SIP हो गई आपकी multi SIP. Friends, thanks for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें।